तो यहाँ पर मैंने ली हैं तीन रोटियाँ। तो सबसे पहले हम इन रोटियों को रोल करेंगे।
और अब हम लेंगे एक नाइफ। नाइफ की हेल्प से इसको हम बिल्कुल पतला पतला सा काट लेंगे। ये देखिए, कुछ इस तरह से आपको पतला पतला कट कर लेना है। बहुत ज़्यादा मोटा मोटा मत काटना, क्योंकि आप जितने बढ़िया पतला पतला कट करेंगे ना, ये खाने में और देखने में उतनी ही बढ़िया लगेंगी। आप चाहे तो इसको सीज़र की हेल्प से भी कट कर सकते हैं, तो आपके लिए ये काम और भी आसान हो जाएगा। आपको जैसे भी बन जाए आप उस तरीके से इसको काट लीजिएगा। अब काटने के बाद हम क्या करेंगे, हल्के हल्के हाथों से इन सभी को इस तरह से खोल देंगे ताकि सभी जो हैं रोटी अलग अलग हो जाएं। तो ये हमारे रोटी के नूडल्स बन करके हो गए हैं तैयार। तो आज की जो हमारी रेसिपी है उस रेसिपी का नाम है रोटी नूडल्स, जिसको हम बहुत ही खास तरीके से बनाने वाले हैं। तो अब हमने नूडल्स को डाल लिया है एक बोल में और इसमें हम क्या करेंगे, दो छोटी चम्मच डालेंगे देसी घी। आप तेल भी यूज़ कर सकते हैं। एक्चुअली में ये जो रोटियां थी ना, इनमें पहले से घी नहीं लगा हुआ है। हमारे यहाँ तुरंत ही घी लगाते हैं। अगर आप पहले से घी चिपड़ करके रखते हैं तो आपको बाद में घी डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे और इनको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये स्टेप करने से क्या होता है, रोटियों में मॉइस्चर आ जाता है, जिसकी वजह से जो नाश्ता है हमारा, जो नूडल्स हैं, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो चलिए अब चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियाँ ली हुई हैं। एक बड़े साइज़ का आलू जिसको बिल्कुल पतला पतला काट लिया है, एक बड़े साइज़ की प्याज, इसको भी हमने लंबे शेप में पतला काटा है, एक टमाटर और दो हरी मिर्च। अब यहाँ पर लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और तेल को फटाफट से होने देते हैं गरम। तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें डालेंगे आधा चम्मच सरसों के दाने, आधा चम्मच हम डालेंगे जीरा और साथ में डाल देंगे हम पाँच छः करी पत्ता। है तो डाल दीजिए, नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। और साथ में हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च और इनको हम अच्छे से भून लेते हैं। और जैसे ही हरी मिर्च भुन जाएगी तो साथ में हम इसमें डाल देंगे प्याज। अब क्या करना है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, प्याज को आपको बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ आपको 15 से 20 सेकंड तक भूनना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल मत भूनना। अभी बताती हूँ क्यों। तो 15-20 सेकंड बाद आप क्या करना, जितने भी आलू काट के रखे हुए थे सभी आलूओं को डाल देना और प्याज के साथ ही आलूओं को भूनना। आपको ढक करके भूनने की ज़रूरत नहीं है। ढकने से क्या होगा, प्याज आपकी भुनेगी नहीं, फ्राई नहीं होगी। हमें प्याज को बिल्कुल सुनहरा कलर भी करना है और आलू को भी भूनना है, तो हम खुले में ही भूनेंगे। और साथ में बिल्कुल मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है। नमक से हमारे आलू जो है जल्दी से गल जाएंगे। तो अब हम बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छे से भून लेते हैं। थोड़ा बहुत हाई भी कर सकते हैं आप। तो बिल्कुल ये आलू गल ना जाए तब तक हमें भूनना है और प्याज का कलर भी सुनहरा ना हो जाए जब तक। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से प्याज का कलर एकदम सुनहरा हो गया है। इससे प्याज का जो सौंधापन है वो बहुत ही बढ़िया आता है और आलू भी हमारे बहुत अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो छोटी चम्मच टोमेटो केचप। आप यहाँ पर सेजवान चटनी भी डाल सकते हैं, बट टोमेटो केचप हर किसी के यहाँ बहुत ईजिली मिल जाता है। इससे क्या होगा, हमारे नूडल्स में हल्की सी मिठास आएगी जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। वैसे ये ऑप्शनल है, अगर आप बिल्कुल भी मीठापन पसंद नहीं करते हैं तो इसको अवॉइड कर देना, ठीक है। तो हमने इसको भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमने जो टमाटर काट के रखे हुए थे ना, इनको भी हम साथ में ही डाल देते हैं और टमाटरों को भी हम फटाफट से आलू के साथ मिक्स कर लेते हैं।
अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से मसाले, ज़्यादा बिल्कुल मत डालना, बिल्कुल आधा चम्मच डालेंगे लाल पिसी हुई मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच डालेंगे गरम मसाला। इससे हमारे जो रोटी नूडल्स बनने वाले हैं ना, बहुत ही स्पाइसी और मसालेदार बनेंगे। और यहाँ पर आप चाहे तो थोड़ी सी हल्दी डाल सकते हैं, जो कि मैंने अभी नहीं डाली है, तो फिर भी मैं डाल देती हूँ, बिल्कुल ज़रा सी हल्दी डाल दी हमने, ऑप्शनल है, चाहे तो स्किप कर देना। और हल्दी को भी हम मिक्स कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको ढक करके दो तीन मिनट तक पकने देंगे ताकि जो टमाटर है ना वो अच्छे से गल जाए। आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से गल चुके हैं और टमाटरों ने हल्का सा पानी छोड़ दिया है। अगर आपको लगे कि टमाटर बिल्कुल ड्राई है, इसने पानी बिल्कुल भी नहीं छोड़ा है, तब आप क्या करना, ऊपर से इसमें थोड़ा सा पानी डाल देना। पानी डालने से क्या होगा, ये हल्का सा गीला हो जाएगा, क्योंकि जो हमारी रोटियाँ होती हैं ना वो थोड़ा ड्राई होती हैं। तो रोटी क्या करेंगी, इस जो टोमेटो सॉस बना है हमारा, इसको थोड़ा सा एब्जॉर्ब कर लेंगी, तो इससे उनका टेस्ट भी अच्छा आएगा और थोड़ी सी वो सॉफ्ट पड़ जाएँगी, ठीक है। तो इतना आप काम ज़रूर कर लेना, थोड़ा सा पानी इसमें ज़रूर डाल देना। अब हमारा जो मसाला है, ग्रेवी है, बहुत अच्छे से भुन चुकी है। तो अब हम अपने डाल देते हैं रोटी के नूडल्स जो कि हमने बना करके रखे हुए थे। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक और डालेंगे, ज़्यादा मत डालना क्योंकि मैं तीसरी बार नमक डाल रही हूँ, बट मैंने बहुत ही हिसाब से डाला है, तो आप भी हिसाब से ही डालिएगा। और अब हम इन नूडल्स को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद जो हमारी रोटियां हैं थोड़ा सा गीली हो गई हैं, क्योंकि इन्होंने जो टमाटर की प्यूरी थी उसको एब्जॉर्ब किया है। तो अब हमें ये रोटियां तो अच्छी नहीं लगेंगी ना, तो हम क्या करेंगे, इसको ढक देंगे और दो तीन मिनट तक लो फ्लेम पर पकने देंगे। इससे क्या होगा, जो हमारी रोटी नूडल्स हैं हल्की सी ड्राई हो जाएंगे और थोड़ा थोड़ा सा इनमें क्रिस्प आ जाएगा, जिससे ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। तो आप देख सकते हैं कहीं भी इसमें गीलापन नहीं है, पानी नहीं है, ये बहुत ही अच्छे से बन चुके हैं। अब इसमें हम ऊपर से हरा प्याज डाल देते हैं। आप इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं, बट आज मेरे पास हरा धनिया नहीं है, तो मैंने इसको थोड़ा सा हरा प्याज डाल करके ग्रीन टच दे दिया है और तैयार है हमारे रोटी नूडल्स। तो चलिए करते हैं इनकी प्लेटिंग। तो गर्मा गर्म इन रोटी नूडल्स को आप सर्व करिए, बहुत ही बढ़िया लगते हैं। और इस तरह से आप जब भी रोटियां बच जाएं, सुबह हो या शाम, इस तरह से आप ज़रूर बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि बची हुई रोटियों की बनाएं, नॉर्मली आपने रोटी बनाई है तब भी आप इसका एंजॉय कर सकते हैं।
I hope आपको आज की दोनों रेसिपी अच्छी लगी होंगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।